हेलो एवरीवन, आज डिस्कस करने वाले हैं AC welding and DC welding के बीच में डिफरेंस क्या होता है, हम क्यों DC welding प्रेफर करते हैं। प्रीवियस वीडियो जो हमारा था ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग का, उसके बाद में हमने डिस्कस किया था आर्क वेल्डिंग के बारे में। तो आर्क वेल्डिंग में हम मैंने ये बोला था कि हम DC welding प्रेफर करेंगे, तो उसका रीज़न आपको ये डिफरेंस देखने के बाद समझ में आ जाएगा। तो ये एग्ज़ाम में सीधा क्वेश्चन आता है कि AC welding and DC welding के बीच में आप डिफरेंस बताओ। तो करना क्या है, सिर्फ ये जो टेबल आपको अभी स्क्रीन पे दिख रही है, आपको ये लर्न होनी चाहिए, आपको एज it is वहाँ पर आपको लिख कर आना है। एक बार हम समझ लेते हैं कि इनके बीच में क्या डिफरेंस है। AC means means alternate current, DC means direct current. Clear. अब अगर हम बात करें AC welding की या AC Arc Welding की, तो यहाँ पर हम जो सेटअप जो हमारा होता है वेल्डिंग प्रोसीजर का, जो वेल्डिंग का सेटअप होता है, वहाँ पर हम ट्रांसफार्मर यूज़ करते हैं। तो ट्रांसफार्मर यूज़ करते हैं और यहाँ पर अगर हम DC welding की बात करें तो जनरेटर एंड मोटर यूज़ करते हैं। तो अगर जनरेटर और मोटर की बात करें तो इसमें रोटेटिंग पार्ट्स होते हैं, लेकिन ट्रांसफार्मर में कोई रोटेटिंग पार्ट प्रेजेंट नहीं होता। क्लियर। सेकंड चीज़, ट्रांसफार्मर की जो कॉस्ट होती है वो कंपेरेटिवली लेस होती है जनरेटर मोटर के इसके कंपैरिजन में, ठीक है। लेकिन अगर डीसी की बात करें तो इनिशियल कॉस्ट जो होता है जनरेटर सेट का, जो कि हम मोटर जनरेटर लगा होता है, उसकी इनिशियल कॉस्ट ही बहुत हाई होती है। क्लियर। नेक्स्ट, अगर हम बात करें AC Arc Welding की, तो यहाँ पर सिर्फ कोटेड इलेक्ट्रोड का ही हम यूज़ करते हैं, मतलब कि जिन जो इलेक्ट्रोड जिसके ऊपर एक कोटिंग की हुई होती है हम वही इलेक्ट्रोड यूज़ करेंगे। लेकिन यहाँ पर अगर बात करें DC welding की, तो DC Arc Welding में क्या होगा, या तो कोटेड इलेक्ट्रोड है तो भी हम यूज़ कर सकते हैं और बेयर इलेक्ट्रोड भी हम यूज़ कर सकते हैं। बेयर इलेक्ट्रोड मतलब कि जिस पर कोई कोटिंग ना हो रखी हो। क्लियर, दोनों ही यूजफुल रहेगा यहाँ पर। अब नेक्स्ट डिफरेंस है मेंटेनेंस कॉस्ट is low. क्यों? क्योंकि जैसे कि मैंने अभी बताया कि यहाँ पर कोई मूविंग पार्ट्स नहीं है, सिर्फ ट्रांसफार्मर है जिसकी इनिशियल कॉस्ट भी क्या है, कम है। तो इस वजह से इसकी जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो भी क्या रहेगी, कम रहेगी, क्योंकि यहाँ पर कोई मूविंग पार्ट्स नहीं है। लेकिन यहाँ पर मेंटेनेंस कॉस्ट डीसी के केस में क्या होगा, ज़्यादा होगी, because यहाँ पर रोटेटिंग पार्ट्स प्रेजेंट है। क्लियर। नेक्स्ट डिफरेंस है लेस आर्क स्टेबिलिटी, मतलब जो आर्क होती है वो स्टेबिलिटी बहुत अच्छी नहीं होती है अगर हम बात करें DC Arc Welding के कंपैरिजन में। लेकिन DC Arc Welding में जो हमें आर्क मिलती है वो ज़्यादा स्टेबल होती है, because alternate current में क्या होता है, इस तरह का एक पैटर्न हम फॉलो करते हैं करंट का, लेकिन डायरेक्ट करंट में डायरेक्ट सप्लाई होती है, तो इस वजह से आर्क का भी ये डिफरेंस रहता है।
Next, distribution of heat is equal and no need of changing the polarity. मतलब अगर हम आर्क वेल्डिंग की बात करें तो आर्क वेल्डिंग में अगर हमने पावर सोर्स लगा दिया है पावर सप्लाई के लिए, तो वो दोनों ही केबल में क्या होगा, हीट जो डिस्ट्रीब्यूट करेगा वो इक्वल करेगा। तो यहाँ पर हमें पोलैरिटी का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है कि हमें चेंज करने का कोई कुछ भी नहीं करना है। लेकिन अगर हम बात करें डीसी की, तो यहाँ पर क्या होगा, जो टू थर्ड हीट होगी वो आपकी पॉजिटिव पोल पे होगी और वन थर्ड हीट होगी आपकी नेगेटिव पोल पे। तो एक पोल पे हीट ज़्यादा है, एक पोल पे हीट कम है। तो कभी हम ज़्यादा वाले को एनोड से कन्वर्ट मतलब कनेक्ट कर सकते हैं और कभी हम ज़्यादा वाले को कम वाले से भी कनेक्ट कर सकते हैं। मतलब कि बात इतनी है कि अगर टू थर्ड हीट जिसके पास में है, अगर मैंने अपने वर्क पीस को उससे कनेक्ट किया तो मुझे वर्क पीस पे हीट ज़्यादा मिलेगी। लेकिन अगर टू थर्ड हीट जिसके पास में मैंने इलेक्ट्रोड को वहाँ पर कनेक्ट किया तो वहाँ पर हीट ज़्यादा होगी। तो जस्ट एक डिफरेंस है, आप याद रखिए, अभी हम उसको और एक्सप्लेन करेंगे जब हम पोलैरिटी पढ़ेंगे। क्लियर? उसके बाद में less problem of arc blow. अगर एसी की बात करें तो कि जो आर्क ब्लो होता है, मतलब कि जब हम वेल्डिंग कर रहे होते हैं तो आर्क ब्लो मतलब कि डिफ्लेक्शन होता है, आर्क अपनी जगह से कुछ डिफ्लेक्ट हो जाती करते करते, तो वो प्रॉब्लम बहुत कम होती है एसी में। लेकिन अगर बात करें डीसी में तो एसी के कंपेयर में बहुत ज़्यादा होती है। क्लियर? यहाँ पे मैंने मेंशन किया है। नेक्स्ट, जो आर्क वेल्डिंग होती है वो हम फेरस मेटल्स के लिए यूज़ करते हैं, क्योंकि नॉन फेरस के लिए आर्क वेल्डिंग सूटेबल नहीं है, अच्छे रिजल्ट्स नहीं देती है, तो हम लोग यूज़ नहीं करते हैं। लेकिन अगर डीसी वेल्डिंग की बात करें तो DC welding almost all the metals के लिए सूटेबल है, मतलब all the metals can be welded by DC arc welding. Clear? तो ये बेसिक डिफरेंस है। एक दो डिफरेंस और कुछ भी आप बना के यूज़ करके लिख सकते हैं, लेकिन जो मेन टेबल ये वाली है ये आपको याद होनी चाहिए। सीधा क्वेश्चन एग्जाम में आता है डिफरेंस का, और सीधा आपको सिर्फ टेबल बनानी है और बस, और कुछ नहीं करना है। क्लियर? तो ये था हमारा आर्क वेल्डिंग जो एसी और डीसी है उनमें डिफरेंस। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thanks for watching.